हमारे लिए भी ज़रूरी है कि हम अच्छी से अच्छी तालीम हासिल करें। और आ, हम इस बात को सबूत के साथ कहना चाहते हैं कि इस्लाम हरगिज़ आला तालीम से, असरी उलूम से, कॉन्टेम्प्रेरी एजुकेशन से भी नहीं रोकता है। बहुत सारी मिसालें हैं। मिसाल के तौर पर एक जब इस्लाम आया वहाँ अरब में, तो अहले हिजाज़ ने, वहाँ के लोकल लोगों ने कुछ ही दिन पहले जो है उन नया फ़न सीखा था किताबत का, यानी राइटिंग जो सीखी थी वो चंद लोग ही जानते थे। और तुलू इस्लाम के वक्त सिर्फ पंद्रह और एक रिवायत में चौबीस लोग राइटिंग जानते थे। ऐसे टाइम पर जब एक, एक असरी इल्म आया है, राइटिंग का फ़न आया है अरब में, हिजाज़ के अंदर, उस वक्त अल्लाह के रसूल ने ख़वातीन को भी वो इल्म सीखने के लिए कहा। और कई ख़वातीन थीं जो राइटिंग सीखना जान गई थी, जबकि मुट्ठी भर लिखने वाले उस वक्त मौजूद थे। उसमें जो नाम आते हैं सीरत की किताबों में, वो उनमें है शिफा बिनत अब्दुल्ला, उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा, करीमा बिनत साद, आयशा बिनत मिक़दाद रज़ियल्लाहु अन्हुन्ना। ये तमाम ख़वातीन राइटिंग फ़न सीख गई थी। बिल्कुल अभी एक एक मॉडर्न एजुकेशन इंट्रोड्यूस हो रही है, उस वक्त ख़वातीन को भी वो चीज़ सिखाया गया। तो इस तरह से असरी उलूम यानी मॉडर्न एजुकेशन को गेन करना ना सिर्फ इस्लाम परमिट करता है बल्कि इसको प्रेफर करता है, ना सिर्फ मर्दों के लिए बल्कि औरतों को भी सिखाने के लिए बोलता है। तो राइटिंग उस वक्त, किताबत उस वक्त नया फ़न था, ख़वातीन को भी सिखाया गया। आज जो भी साइंस टेक्नोलॉजी है और मेडिकल एजुकेशन है वो अब अब आज के दौर की ज़रूरत है, तो उस उन फील्ड में भी जाने की ज़रूरत है। अगर हमारे पास टीचर्स होना चाहिए, बी टी सी, बी एड और एल टी टीचर्स होना चाहिए, तो वहीं हमारे पास मेडिकल डॉक्टर्स भी तो होना चाहिए। हमें फीमेल डॉक्टर्स की भी तो ज़रूरत है। तो इस तरह हम जब तक मेडिकल एजुकेशन गेन नहीं करेंगे तब तक फीमेल डॉक्टर्स हमारे समाज में कैसे होंगी? और हमें से सभी खातून फीमेल गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाना चाहती है, तो जब हम फीमेल डॉक्टर से को दिखाना चाहते हैं तो हमारे समाज में फीमेल डॉक्टर्स होना भी तो चाहिए। तो अब इल्म हासिल करने की ज़रूरत है, मेडिकल का भी इल्म हो और इंजीनियरिंग का भी हो, हर तरह की चीज़ें हमारे मुस्लिम समाज में भी होना चाहिए। हमारे शहर इलाहाबाद में एक डॉक्टर हैं जो अपने आप में मिसाल है। हमारे शहर में भी चीज़ें कॉमन नहीं है लेकिन अब शुरू हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर ज़ेबा बारी उनका नाम है और वो एक एम एस डॉक्टर हैं। वो सर्जरी की एक्सपर्ट्स हैं और थाउजेंड्स ऑफ सर्जरीज कर चुकी हैं, कई हज़ार सर्जरीज कर चुकी हैं माशाअल्लाह। डॉक्टर हैं, हिजाब में रहती हैं, चेहरा कवर करती हैं और इस तरह से अपने पेशेंट से बात करती हैं फुल टाइम फेस कवर करके, सुबहान अल्लाह। और कुरान सुन्नत से वाकिफ़ हैं और ना सिर्फ इतना कि वो अपने डॉक्टर वाले प्रोफेशन पे लोगों का फ़ायदा कर रही हैं, बल्कि वो लोगों को, ख़वातीन को कॉन्ट्रासेप्शन के अगेंस्ट भी काउंसलिंग करती हैं। एमटीपी यानी मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, जिसको आप अबॉर्शन नाम से जानते हैं, उसके अगेंस्ट काउंसलिंग करती हैं लोगों की। तो सोचिए, एक आम औरत अगर कहेगी, एक मुस्लिमा, वो कहेगी कॉन्ट्रासेप्शन यूज़ मत करो, हाँ, और वो कहेगी कि अबॉर्शन मत कराओ, तो आसानी से समझ में नहीं आएगा। लेकिन जब एक मेडिकल डॉक्टर कहेगी कि ये मत कराओ, ये हेल्थ के लिए इंजूरियस है और अल्लाह ताला की नाफरमानी है, तो ज़्यादा समझ में आएगा। इस तरह हम कितनी आसानी से हायर एजुकेशन गेन करने के बाद दीन के काम को कितने बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो इस तरह की कई हम गर्ल्स और लेडीज़ को जानते हैं शहर मुंबई में और दिल्ली में, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में, जो माशाअल्लाह पूरे हुदूद व क़ुयूद में रहकर, इस्लामी हिजाब में रहकर, अल्लाह की हदों के अंदर अंदर रहकर अच्छी से अच्छी तालीम हासिल कर रही हैं। और कई ऐसे मेडिकल डॉक्टर्स को भी जानते हैं जो प्रैक्टिस कर रही हैं, अमल कर रही हैं माशाअल्लाह, और इस्लाम पे भी अमल कर रही हैं और अपने मेडिकल प्रोफेशन पे भी प्रैक्टिस कर रही हैं। तो ऐसी डॉक्टर्स और ऐसे इंजीनियर्स की ज़रूरत है। हमारे पास एक ऐसी भी इंजीनियर मौजूद है जो माशाअल्लाह वो एक इंजीनियरिंग कॉलेज में लेक्चरर है और वहाँ पर इस्लाम को रिप्रेजेंट करती है। कोई प्रोग्राम होता है तो वो इस, इस्लाम के टॉपिक्स पे लेक्चर्स कर डालती है और इस्लाम की बेहतरीन रिप्रेजेंटेटिव बनी हुई है। तो ऐसे मकामात पे औरत को जाने की ज़रूरत है। जब वो आला तालीम हासिल करेगी तब तो हायर लेवल पर इस्लाम को प्रेजेंट कर सकेगी। बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम अच्छी से अच्छी तालीम हासिल करें और फिर इंटेलेक्चुअल लेवल पर इंटेलेक्चुअल्स को दावत दें। जो ज़हीन लोग होते हैं ज़हीनों की बात ही सुनते हैं, गंवार लोगों की बात नहीं सुनते हैं। तो इसलिए अच्छा काम करने के लिए, बेहतर काम करने के लिए हमको अच्छी तालीम की भी ज़रूरत है। तो ख़ुद भी अच्छी तालीम हासिल करें और बच्चों को भी तालीम देने की ज़रूरत है, अपने घर से बाहर निकल कर भी। लेकिन याद रहे, इस्लाम की हुदूद में रहकर, वेल कवर्ड रहकर, और जो भी अल्लाह ताला ने हुदूद व क़ुयूद बनाई है कि हलाल ज़रिए से कमाना है और सारे हराम से बिल्कुल दूर रहना, वो सारी चीज़ों को फॉलो करते हुए बाहर जाकर भी हम सर्व कर सकते हैं। तो एक तो हमारी ये अहम जिम्मेदारी हो गई। दूसरी हमारी दावती जिम्मेदारी बहुत अहम है और उसके लिए हम जिस जिस तरह खैर उम्मत सिर्फ मर्द नहीं है, उम्मत में मर्द औरत सब आ गए, तो हम सब, हम औरतों की भी ये जिम्मेदारी है कि दावत का काम करें, लोगों को हक की तरफ बुलाएं, बुराई से रोकें।
जो जो लोग हमारे पड़ोसी हैं, जो हमारे फ्रेंड्स हैं, जो नॉन मुस्लिम्स हैं, जो नहीं जानते अल्लाह एक है, जो नहीं अवेयर हैं कि कुरान अल्लाह का कलाम है, वो हमसे जब रोज़ आखिरत पूछेंगे कि आपने हमको ये बात क्यों नहीं बताई, तो हम क्या जवाब देंगे? जल्दी बताइए, कोई तैयारी है क्या जवाब दे पाने की कि हमने इसलिए इस्लाम को आपसे छुपाए रखा? तो इस काम को करने की ज़रूरत है, इस काम को करने की ज़रूरत है। आला सतह पर, अच्छी सतह पर जितना भी हो सके आपसे घर के काम को मैनेज करने के बाद फिर बाहर निकल कर भी इस दीन के काम को करने की ज़रूरत है। आज कितनी ख़वातीन हैं जो माशाअल्लाह बहुत अच्छी सतह पर दीन को सर्व कर रही हैं। सबसे पहली बात तो ये कि हमारे बीच उम्मातुल मोमिनीन की मिसाल मौजूद है कि उम्मातुल मोमिनीन जितनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज थी वो किस तरह से दावत इस्लाह के काम में लगी रहती थी, तो वही तो हमारे लिए भी मिसाल है। अल्लाह ताला ने गोया उन्हें फ़ारिग कर दिया था उस काम के लिए। आप देखिए हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के अलावा बकिया जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाइफ्स थी उनकी औलाद नहीं थी, गोया उनको किसी और काम के लिए अल्लाह ने ख़ास कर दिया, उनकी घरेलू मसरूफियात को कम कर दिया और बाहरी मसरूफियात को बढ़ा दिया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया सूरा अहज़ाब सूरा नंबर तैंतीस आयत नंबर बत्तीस में, या निसा नबी लस्तुन्ना का अहदिम मिनन निसा, ए नबी की बीवियों तुम आम औरतों की तरह नहीं हो। उनको ख़ास कर दिया, वो दावत के काम में हमा वक्त बिल्कुल लगी रहती थी। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा वो ना सिर्फ कुरान और सुन्नत में महारत रखती थी बल्कि मैथमेटिक्स में भी महारत रखती थी। जितना भी विरासत के डिस्ट्रीब्यूशन का जो भी मसला आता तो अगर सहाबा से सॉल्व नहीं होता तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास लेकर आते और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फ़ौरन तरके का जो डिस्ट्रीब्यूशन था वो कैलकुलेट करके फ़ौरन बता देती कि इसको कितना हिस्सा मिलेगा। इतनी एक्सपर्ट थी वो, ना सिर्फ हलाल व हराम और कुरान की तफसीर में हाँ, बहुत होशियार थी बल्कि वो मैथमेटिक्स के साथ साथ वो मेडिसिन्स में भी माहिर थी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के लिए की जब बीमारी हो गई थी तो वो मेडिसिन्स को देख बना कर देते हुए देखती थी लोगों को, तो उस तरह से उन्हें मेडिसिन का भी अच्छा इल्म हो गया था। उनके स्टूडेंट और उनके भांजे उर्वा बिन ज़ुबैर वो कहते हैं कि मैं खाला के बारे में जितना सोचता हूँ मेरी हैरानी बढ़ती जाती है कि हाँ, अरब के शेर व अदब में माहिर और फ़िक़्ह और तफसीर में माहिर और साथ में ये मेडिसिन्स का भी इल्म और आपको ये मैथमेटिक्स का भी इल्म है, ये तो मुझे हैरान कर देता है। तो इस तरह से हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कितनी एक्सपर्ट लेडी थी, तो इल्म सब तरह के कॉम्बिनेशन के साथ वो दावत का काम कर रही थी। शिफा बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हा के बारे में कहा जाता है हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु उनसे मशवरा करते थे और हज़रत फ़ातिमा बिनत कैस के बारे में है कि एक मरतबा हज़रत उमर, हज़रत आयशा उनसे घंटों बहस करते रहे, मगर उनके, उनको गलत नहीं साबित कर सके। तो इस तरह कितनी एक्सपर्ट लेडीज़ हुआ करती थी एट that time, चौदह सौ साल पहले। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा, उन्होंने बत्तीस उलमा को तालीम दी। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा, उन्होंने अट्ठासी उलमा को तालीम दी। हज़रत आयशा के बारे में कहें तो गलत नहीं होगा, she was scholar of scholars, उस्ताजुल असातिज़ा थी। उनके अंडर में कितने स्कॉलर्स बने, कितने 88 स्कॉलर्स, अट्ठासी उलमा को हज़रत आयशा एक खातून ने तालीम दी। इस तरह से तालीम से लेके दावती मैदान तक किस तरह एक्सपर्ट्स थी उस दौर की ख़वातीन। आज हम मॉडर्न एरा में जी रहे हैं और हम इतने पीछे हैं। उनके बारे में हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह को हज़रत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु की पोती सैयदा नफीसा ने तालीम दी। सोचिए ख़वातीन कहाँ कहाँ थी तालीमी मैदान में और दावती मैदान में। हज़रत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह अन्हा जो हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु की वालदा हैं, वो दावत में खुसूसी महारत रखती थी, दावत के काम में हक की तरफ बुलाना, बहुत एक्सपर्ट थी वो उस दौर में भी। और आज माशाल्लाह कितनी ख़वातीन हैं जो इस काम में बहुत अच्छी अच्छी तरह से लगी हुई हैं। उनमें एक मिसाल है डॉक्टर फ़रहत हाशमी की, अगर आप लोग जानते हो। डॉक्टर फ़रहत हाशमी, डॉक्टर फ़रहत हाशमी जो कि पाकिस्तान से बिलोंग करती हैं, उनका उनका जो इदारा है हुदा इंटरनेशनल, वो इंटरनेशनल लेवल पर काम कर रहा है। वो ना सिर्फ पाकिस्तान में है बल्कि यूएसए और कनाडा में भी है। अल हुदा इंटरनेशनल, उसके ज़रिए वो कुरान की खिदमत कर रही हैं, हक को आम कर रही हैं और अल्लाह की तरफ लोगों को बुला रही हैं। एक ख़ातून, एक ख़ातून वो उन्होंने ग्लासगो यूनिवर्सिटी स्कॉटलैंड से हदीस साइंसेज में पीएचडी किया है। तो इस तरह से आला तालीम हासिल करके दावत दीन का काम कितने उम्दगी के साथ कर रही हैं। अभी 2012 अक्टूबर में मरियम जमीला का इंतकाल हुआ है, अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो। मरियम जमीला एक बहुत खूब खातून थी, उन वो रिवर्ट हुई थी, रिवर्टेड मुस्लिमा थी, जुडाइज़म को यानी यहूदियत को तर्क करके वो इस्लाम में दाखिल हुई और अपनी राइटिंग से, अपने कलम से उन्होंने इस्लाम की खूब खूब खिदमत की माशाअल्लाह। वो बहुत एक्सपर्ट राइटर थी, उनकी books New York public library में भी रखी हुई है माशाअल्लाह। तो इस तरह मरियम जमीला ने कितनी खूबसूरती से अपनी ज़िंदगी के में कितना दावत दीन का काम किया। अगर आप इख्वानुल मुस्लिमीन की एक अहम खातून को जानते हो, ज़ैनब अल गज़ाली। तो ज़ैनब गज़ाली ने भी अपनी पूरी ज़िंदगी को खपा दिया दीन के लिए, इस्लाम के लिए। ऐसी ऐसी अजियतें और सोबतें बर्दाश्त की जिसको पढ़ के और सुन के रोएं खड़े हो जाते हैं अल्लाह के लिए, अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह के दीन की दावत के लिए। तो ये ख़वातीन भी तो थी। तो हम इतने पीछे क्यों हैं? हम अपनी तमाम तर ज़िम्मेदारियों से अवेयर हो जाएं और हम अल्लाह को मुंह दिखाने लायक बन जाएं, इससे पहले कि हमारे मोहलत अमल ख़त्म हो जाए। अपनी ज़िम्मेदारियों को पहचानें, उससे इंशाअल्लाह समाज की भी फलाह होगी और साथ में हम भी कामयाब हो जाएंगे। तो इन्हीं तमाम ज़िम्मेदारियों का रिमाइंडर देने के लिए हम आपके दरमियान आए थे। उम्मीद करते हैं कि बात कहने सुनने तक महदूद नहीं होगी, इंशाअल्लाह अमल में भी आएगी और कुछ ना कुछ ज़रूर आपको सीखने को मिला होगा। इस उम्मीद के साथ कि आपको कुछ फ़ायदा होगा ज़रूर कुरान सुन्नत की बातें सुनकर हम आपसे रुखसत होंगे कुरान हकीम की एक आयत के साथ। अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया सूरा निसा सूरा नंबर चार आयत नंबर एक सौ चौबीस में, वमन यअमल मिनस सालिहाति मिन ज़करिन औ उन्सा वहुव मुमिनुन फ़उलाइका यदखुलूनल जन्नत वला युज़लमून नक़ीरा। जो भी नेक अमल करेगा, मर्द हो या औरत, बशर्ते कि वो मोमिन हो, तो ऐसे सभी लोगों को हम जन्नत में दाखिल करेंगे और उनका ज़र्रा बराबर हक ज़ाया ना किया जाएगा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खूब कहा हमारी आज की गेस्ट। बहुत कुछ कह चुकी हैं, ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। बस एक चीज़ मैं कहना चाहूँगी जो हम सब पढ़ते हैं, कर, सुनते चले आए हैं। कुरान शरीफ का पहला अल्फाज है इकरा, पढ़ो। अल्लाह ताला ने हमको सबको यही ऑर्डर दिया है, आप इसको कह लें, खुदा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए। ये ऑर्डर सिर्फ उनके लिए नहीं था, बल्कि सारी उम्मत के लिए, हम सब मुसलमानों के लिए है कि हम पढ़ें। पढ़ें, क्या पढ़ें? ऐसी चीज़ पढ़ें जो हमारे इस दुनिया के लिए और हमारी आखिरत के लिए, दोनों के लिए फ़ायदेमंद हों। इस दुनिया में अभी हम अच्छी तरह से रह सकें। और हमारी मोहतरमा ने अभी हमें बताया, एज़ अ वाइफ, एक बीवी की की औकात से, एक बहन के औकात से, एक माँ की की तरह से हमारे कितने रोल हैं, चार रोल हमारे हमें बताए। और मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये सब बहुत पसंद आए होंगे और आप सब इन पर अमल करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। हम नहीं कहते कि हाँ रातों रात सब तब्दील हो जाएंगे, लेकिन इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि हम इनकी बताई हुई बातों पर अमल करने की कोशिश करें। एक और चीज़ जो थोड़ी सी मेरे दिल में है, मैं कहना चाहूँगी, बहुत खुश नसीब हैं आप कि आप लोगों ने एक इस्लामिक स्कूल कायम किया, और खुश नसीब हैं बच्चे जो उस इस्लामिक स्कूल में तालीम तालीम लेंगे। और इसी उम्मीद के साथ कि हम सब इस बारे में सोचेंगे और उम्मीद करेंगे कि एक इदारा इस्लामिक स्कूल हमारे शहर में भी हो। इसी के साथ मैं आप सबको का बड़ा बड़ा शुक्रिया अदा करती हूँ। सबसे पहले अस्मा साहब का आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने हमें अपना टाइम निकाला, हमारे बीच आई, और आप सब लोगों का जो यहाँ मौजूद हैं और आपने भी सबने अपने अपने घर से इतना टाइम निकाल के इस महफिल में शामिल हुई, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और इस महफिल को ख़त्म करने के लिए हलीमा आएंगी और एक इस्लामिक गीत हमें सुनाएंगी।
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Haleema Afshan. I study in class 5th in Taqwa Islamic School. Inshallah, I am here to present before you an Islamic song. Thank you very much, oh Allah. I love you so much, oh Allah. Thank you very much, oh Allah. I love you so much, oh Allah. You're the richest, you're the greatest, you're the generous, oh Allah. You're the lover, you're the beloved, you're the one, oh Allah. I took a rose in my hand, you gave me the eyes to see, you gave me the nose to smell, and you gave me the hands to hold. Thank you very much, oh Allah. I love you so much, oh Allah. Thank you very much, oh Allah. I love you so much, oh Allah. Ah ha ha ha, ah ha ha ha, ah ha ha ha, oh Allah. Oh Allah. You gave me a pair of ears to hear the lovely voice of my mum. I learned prayers from her You gave me a tongue to say them. Thank you very much, oh Allah. I love you so much, oh Allah. Thank you very much, oh Allah. I love you so much, oh, oh Allah. Jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
इस उम्मीद के साथ कि कुछ इस्लामिक मदरसे हमारे Mathura शहर में भी जल्द आएंगे, मैं आज का प्रोग्राम यहीं ख़त्म करती हूँ। शुक्रिया।